Hello everyone, welcome to Coconut I A S and ये अपनी सीरीज है सोशो इकोनॉमिक अफेयर्स। इसमें न्यूज़ है India's online casual gaming to grow at twenty nine percent. Okay, तो ये upsc के लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस एक नया नया सेक्टर है तो हमें थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए इमरजेंस के लिए। टेक्नोलॉजी साइंस टेक में हम इसको कहीं ऐड कर सकते हैं। तो यही है कि जो इंडिया का ऑनलाइन कैजुअल गेमिंग की बात हो रही है, जो टोटल गेमिंग होता है ऑनलाइन गेमिंग, उसमें ऑनलाइन कैजुअल गेमिंग एक सब सेगमेंट है। उसमें दो हज़ार इक्कीस में अभी उसकी जो वो है, मतलब टोटल उसका देखा जाए तो छः हज़ार करोड़ की इंडस्ट्री अभी है। दो हज़ार पच्चीस में ये सत्रह हज़ार करोड़ के आसपास इंडस्ट्री हो जाएगी। और जो ग्रोथ है इसमें, जो सी ए जी आर है वो ट्वेंटी नाइन परसेंट है, मतलब जो कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट है वो ट्वेंटी नाइन परसेंट से इसमें हो रही है ग्रोथ। और ये जो है ना टोटल ऑनलाइन गेमिंग इंडस्ट्री का सब सेगमेंट है एक तरह से, मतलब उस ऑनलाइन वाले में एक कैजुअल वाला एक सेगमेंट है जिसकी अभी फोर्टी फोर परसेंट है, जो फिफ्टी एट परसेंट हो जाएगा फिनेंशियल ईयर पच्चीस से टोटल अगर उसमें देखा जाए तो इसका शेयर। और अगर यूजर्स की बात की जाए तो इसमें चार सौ बीस मिलियन गेमर्स हैं अभी टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में I think, है ना, फिनेंशियल ईयर ट्वेंटी वन में। जो टोटल अगर गेमिंग देखी जाए तो उसमें नाइन्टी सेवन परसेंट है, मतलब उनका पार्टिसिपेशन लोगों का ज़्यादा है, नाइन्टी सेवन परसेंट है, मतलब टोटल गेमिंग में चार सौ बीस मिलियन लोग कैजुअल गेमिंग करते हैं। और वैसे शेयर इसका थोड़ा कम है, मतलब सेगमेंट का शेयर फिफ्टी एट परसेंट होगा पच्चीस में जाके। और मतलब इसको बताने का मतलब मोटिव इतना ही था कि ये एक जो नीच सेक्टर आ रहा है, और ये तो ऑनलाइन जो डेटा है, जो डेटा मिलते हैं और जो मतलब अनऑर्गेनाइज सेक्टर में कितनी क्या ग्रोथ होगी वो तो हम लोगों को पता ही होता है कि हमारा ऑर्गेनाइज डेटा हमें कितने मिलते हैं और बिना डेटा के इंडस्ट्री कितनी चलती है। तो ये अभी बहुत नीच मार्केट है जिसमें बहुत ग्रोथ होने वाली है आगे भी फ्यूचर में। ओके, तो बस यही था कि हाँ भाई ये एक ऑनलाइन गेमिंग इंडस्ट्री भी है और उसका मतलब हमारी इकोनॉमी में कितना क्या कंट्रीब्यूशन है और क्या आगे होने वाला है, ये नया मार्केट है ना। Okay, thank you so much.